बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान को तेजी देने के लिए अब और भी ज्यादा वैक्सीन डोज की जरूरत है। राज्य के अंदर फिलहाल हर दिन औसतन दो से तीन लाख डोज की खपत हो रही है और ऐसे में वैक्सीन के स्टॉक में कमी होने से टीकाकरण अभियान प्रभावित हो सकता है। लिहाजा राज्य सरकार ने केंद्र से 30 लाख वैक्सीन की मांग की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 अप्रैल तक पूरे देश के अंदर कोरोना टीकाकरण का विशेष अभियान चलाने को कहा है। टीकाकरण उत्सव के लिए बिहार में हर दिन तकरीबन 4 लाख डोज का लक्ष्य रखा गया। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने वैक्सीन की आवश्यकता को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन से बातचीत भी की है। दूसरी लहर की वापसी ने PATNA में कोरोना वायरस ने नया रिकॉर्ड बना दिया है। शनिवार को PATNA में 1431 नए मरीज मिले, जिसके बाद हालात विस्फोटक हो गए हैं। राजधानी का शायद ही कोई ऐसा मोहल्ला बचा है जहां कोरोना के मरीज नहीं मिले हो। PATNA में मिलने वाले कोरोना मरीजों में आम लोगों के साथ साथ बड़ी तादाद में स्वास्थ्यकर्मी भी शामिल हैं। बीते दिन PATNA में 11 डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव पाए गए। इनमें दो डॉक्टर PATNA एम्स के हैं और 9 पीएमसीएच के हैं। इनके अलावा 44 स्वास्थ्यकर्मी भी संक्रमित पाए गए हैं। बगहा में रामनगर में प्रशासन की टीम सड़क में सड़क पर उतरकर शाम सात बजे के बाद सभी दुकानों को बंद कराने में जुट गई। दरअसल बढ़ते कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने शाम सात बजे के बाद कुछ आवश्यक सेवाओं को छोड़कर अन्य दुकानों को बंद करने का आदेश दिया, जिसके पालन को लेकर प्रशासन ने बाजारों में गाइडलाइंस का उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना भी लगाया।